Hello student, welcome back to my channel Akhil math classes. तो बच्चों आज हम स्टार्ट करने वाले हैं chapter number two polynomials. Okay, तो आज इस क्लास में हम बात करेंगे पॉलिनोमियल क्या होता है। ओके, और ये हमारा ncert पहले ख़त्म होगा, then R D Sharma, उसके बाद मैं ट्राई कर रहा हूँ आर एस अग्रवाल भी शुरू करने के लिए। ओके, तो चैप्टर नंबर वन का मैंने ncert सारा क्वेश्चंस करवा दिया है और आर डी शर्मा का सारा क्वेश्चंस मैंने करवा दिया है, chapter number one, chapter number two, chapter number three बाकी है, उसको मैं कर दूंगा। ओके, अच्छा, तो अभी हम स्टार्ट करते हैं chapter number two polynomial NCERT का। तो बच्चों यहाँ पर एक चीज़ समझो, पॉलिनोमियल होता क्या है। तो यह सारे नोट्स मैंने प्रिपेयर कर दिए हैं, आप चाहो तो इस नोट्स को कॉपी कर सकते हो और आप अपने पास रख सकते हो। ओके, तो ये जो नोट्स आपको मैं पीडीएफ में टेलीग्राम में भी दे दूँगा। ओके, तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो सब पहले सब सबसे पहले हम समझते हैं पॉलिनोमियल होता क्या है। ओके, तो what is polynomial. तो पॉलिनोमियल देखो यहाँ डेफिनेशन मैंने लिखा हुआ है, an algebraic expression in which the variables involved have only no no negative integral power is called polynomial. तो यहाँ पर बोला गया है कि एक अलजेब्रिक एक्सप्रेशन है, अगर उसका जो वेरिएबल का लिखा है इन विच द वेरिएबल जो होगा involve have only no negative integral power, उनका जो उसका जो पावर होगा, वेरिएबल का जो पावर होगा वो नो नेगेटिव होगा, मतलब नॉन नेगेटिव होगा, ठीक है, मतलब वो नेगेटिव नहीं होना चाहिए, पॉजिटिव ऑलवेज होना चाहिए, integral power is called polynomial. अच्छा, और अच्छे समझते हैं, और एक डेफिनेशन देख लो पॉलिनोमियल का। A polynomial in one variable x is an algebraic expression of the form, ये है पी ऑफ एक्स। देखो पॉलिनोमियल को हम इस फॉर्म में डिनोट करते हैं P of x, P of x equal to इस फॉर्म में ये पॉलिनोमियल होना चाहिए। तो ये फॉर्म मैं आपको समझाऊंगा, तो पहले आप ये समझो कि पॉलिनोमियल सिंपल, अगर सिंपल भाषा में समझा जाए तो पॉलिनोमियल है क्या। पॉलिनोमियल एक, एक, एक ऐसा अलजेब्रिक एक्सप्रेशन है जिसके, जिसका जो वेरिएबल उसके अंदर होगा, अलजेब्रिक एक्सप्रेशन उसके अंदर कॉन्स्टेंट्स होंगे, वेरिएबल्स होंगे, तो जो वेरिएबल्स होगा उसका जो पावर होगा वो पॉजिटिव होगा, ठीक है, मतलब होल नंबर होगा, उसको हम बोलेंगे पॉलिनोमियल। तो वेरिएबल का पावर अगर नेगेटिव होता है या फिर फ्रैक्शन में होता है या फिर डेसिमल होता है तो वो पॉलिनोमियल नहीं होगा। ओके, क्लियर है। अच्छा, तो, तो एक चीज़ को समझते हैं। जैसे मान लो मैंने एक एग्जांपल ले लिया, जैसे यहाँ पे देखो मैं लिखा भी हूँ, यहाँ पे देखो ये देखो क्या लिखा हुआ है, five x cube minus four x square minus six x minus three. यहाँ पर सिर्फ एक्स ही वेरिएबल यूज हुआ है, तो ये है is a polynomial in variable x. तो ये एक पॉलिनोमियल है जहाँ पर वेरिएबल हमारा सिर्फ एक्स ही यूज हुआ है। ये क्या है, पॉलिनोमियल है। किस कौन से पॉलिनोमियल है, पॉलिनोमियल इन वन वेरिएबल है, मतलब एक ही वेरिएबल यहाँ पर यूज हुआ है एक्स। देखो टोटल एक्सप्रेशन में आप देखोगे सिर्फ एक्स ही यहाँ पर यूज हुआ है। ओके, अच्छा, अब दूसरा एग्जाम्पल देखो, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, five plus eight x to the power three by two. देखो यहाँ पर वेरिएबल का पावर यहाँ पर फ्रैक्शन हो गया, वेरिएबल का पावर देखो मैं आपको यहाँ पर, आप चाहो तो यहाँ पर और एक नोट्स भी लिख सकते हो, not a polynomial, कौन कौन से होंगे not a polynomial, मतलब ये अगर होंगे तो पॉलिनोमियल नहीं होगा। अब चाहो तो पॉइंट करके लिख सकते हो, पहला नंबर वन, मतलब अगर डेसिमल होगा वेरिएबल का, यहाँ पर लिख दो वेरिएबल का, मतलब यहाँ पर लिखो वेरिएबल का, अगर वेरिएबल का, अगर वेरिएबल का जो पावर होगा, पावर में ही देखना है बच्चों, अगर वेरिएबल का पावर अगर डेसिमल है तो नॉट ए पॉलिनोमियल, अगर वेरिएबल का पावर अगर आपका फ्रैक्शन है तो नॉट ए पॉलिनोमियल। अच्छा, अगर वेरिएबल का पावर अगर नेगेटिव नंबर है, नेगेटिव, नेगेटिव नंबर्स हैं तो भी पॉलिनोमियल नहीं होगा। अच्छा, अगर मान लो कि बस इतना ही याद रखो, डेसिमल अगर होगा, फ्रैक्शन होगा, नेगेटिव नंबर्स होगा तो वो आपका पॉलिनोमियल नहीं होगा। क्लियर है ये कॉन्सेप्ट? ओके, याद रखो बच्चों, वेरिएबल का पावर, देखो मैं, मैं लिख दिया है हिंदी में भी, वेरिएबल का पावर अगर डेसिमल हो, फ्रैक्शन हो, नेगेटिव नंबर्स हो तो वो पॉलिनोमियल नहीं होगा। ओके, अच्छा, अब आगे बढ़ते हैं। <clears throat> तो मुझे बताओ ये वाला जो एक्सप्रेशन मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है five plus eight x to the power three by two plus four x to the power minus two, तो ये जो बताओ ये एक्सप्रेशन जो है हमारा, ये पॉलिनोमियल होगा? नो, नॉट ए पॉलिनोमियल, क्योंकि देखो यहाँ पर वेरिएबल का जो पावर है यहाँ पर थ्री बाई टू है, फ्रैक्शन है, तो ये नहीं होगा। यहाँ पर भी देखो वेरिएबल का पावर यहाँ पर नेगेटिव है तो नहीं होगा। मान लो कोई एक भी अगर सेटिस्फाई नहीं कर रहा है ना तो पूरा कोई नहीं होगा। जैसे मान लो यहाँ पर अगर ये नेगेटिव ना हो के पॉजिटिव ही होता तो ये तो हो रहा है, ये तो वेरिएबल का पावर पॉजिटिव है तो ये तो होना चाहिए, ये वाला पोर्शन होना चाहिए, बट ये टोटल एक्सप्रेशन नहीं होगा। अगर एक भी अगर सेटिस्फाई नहीं करता है तो वो नॉट ए पॉलिनोमियल के अंदर जाएगा। ओके, जैसे मतलब यहाँ पर मैंने माइनस को हटा दिया था, बट यहाँ पर तो फ्रैक्शन है ना, इस वेरिएबल का पावर तो फ्रैक्शन है ना यहाँ पर, तो ये टोटल जो एक्सप्रेशन है हमारा वो नॉट ए पॉलिनोमियल होगा। ओके, अच्छा, polynomial are denoted by P of x. Polynomial को हम पी ऑफ एक्स लिख सकते हैं। अगर पूरा जो आपका जो पॉलिनोमियल है अगर इसमें एक्स ही होंगे तो हम उसको बोलेंगे पी ऑफ एक्स। ठीक है, अच्छा, अब चाहो तो ऐसा नहीं कि पी ही लिखना है, और भी कुछ नहीं आप लिख सकते हो, क्यू ऑफ एक्स लिख सकते हो, आर ऑफ एक्स लिख सकते हो। ठीक है, अच्छा, अगर मान लो यही एक्स में ना होकर वाई में सारे होते हैं, जैसे फाइव वाई टू the जैसे मान लो ऐसा होता कि फाइव वाई का क्यूब होता, माइनस वाई का स्क्वायर होता, फिर माइनस सिक्स वाई होता और माइनस थ्री होता, तो ये इसका भी आप नाम दो, इसका एक इसको इसका ना, इसका नाम हम देंगे ना, तो ये हम लिखेंगे, मैंने इसको चूज़ किया कि पी में नाम दूंगा इसका। तो अब इसमें कौन से वेरिएबल यूज हुए हैं, this is the polynomial of one variable, ये एक पॉलिनोमियल है जिसका वेरिएबल क्या है, एक ही वेरिएबल यूज हुआ है, देखो वाई यूज हुआ है, तो हम इसको यहाँ पर लिखेंगे P of y, P of y equal to कितना ये है, मतलब इसका एक नाम है, नेम है। ओके, टोटल जो हमारा पॉलिनोमियल है इसका variable, this is the polynomial of one variable of x, जो सॉरी वाई है यहाँ पर, ये एक पॉलिनोमियल है इसका सिर्फ, इसमें सिर्फ एक ही वेरिएबल यूज हुआ है, दैट इज वाई, तो इसको हम बोलेंगे पी ऑफ वाई। इस पॉलिनोमियल का नाम हम क्या लिखेंगे, पी ऑफ वाई। ओके, यहाँ तक क्लियर हो गया, आगे बढ़ते हैं।
तो यहाँ तो चीज़ समझ में आ रही है कि पॉलीनोमियल है क्या। मैं आपको शॉर्टकट में एक डेफिनेशन में ऐसे दे दिया कि एक पॉलीनोमियल मतलब ऐसा होता है, नॉट ए पॉलीनोमियल ये होगा। अगर ये सब कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हो रही है, अगर डेसिमल भी नहीं है, फ्रैक्शन में भी नहीं है, नेगेटिव नंबर भी नहीं है, सिर्फ हमारे पॉजिटिव नंबर से वेरिएबल्स, तो हम उसको बोलेंगे पॉलिनोमियल। अच्छा, अब हम समझते, तो अब हम बात कर लेते हैं ये जो यहाँ पर लिखा हुआ है इसका मतलब क्या है, ठीक है। तो यहाँ पर लिखा है P of x a n x to the power n, इसको मैं और एक पेज पे लिख के आपको मैं समझाता हूँ एक्चुअली चीज़ें हैं क्या, अब आपको इस समझ में आ जाएगा। यहाँ पर देखो बच्चों, यहाँ पर लिखा हुआ है वेयर ए, ए उसको एक्चुअली ए नॉट पढ़ते हैं, ए नॉट या फिर ए जीरो पढ़ो, A one A two up to, यहाँ पर अप टू ये कहाँ तक चलता आएगा, ये वन टू थ्री फोर चलते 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 अप टू ए एन तक आएगा। और आर कांस्टेंट मतलब ये सब क्या है, क्या है, कांस्टेंट है, और ए एन की वैल्यू जीरो नहीं होगी। इसका मतलब क्या, देखो तो हमारा जो पी ऑफ एक्स जो हमारा जो पॉलिनोमियल है इस फॉर्म में होना चाहिए। जैसे मैंने यहाँ पर लिखा a n x to the power n plus a n minus one x to the power n minus one. यहाँ पर जो चीज़ें ऐसे लिखी हुई हैं इसका मतलब समझो। और यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पर जो एन है ना, ये जो यहाँ पर एन लिखा हुआ है स्मॉल एन, ये आपका नेचुरल नंबर है। एन क्या है बच्चों, आपका नेचुरल नंबर है, ओके। अच्छा, तो वन से शुरू करेंगे हम, ओके। और a zero, a one, a two ये हमारे क्या हैं, कॉन्स्टेंट्स हैं। तो अगर हम एन की वैल्यू वन रखें, एन की वैल्यू वन से शुरू कर, नेचुरल नंबर है ना, तो वन से शुरू करते हैं, ओके। अगर हम एन की वैल्यू क्या रखें, वन रखें, एक मिनट बच्चों, अगर हम एन की वैल्यू वन रखें तो पुट करो यहाँ पर वैल्यू, तो ये होप का हो जाएगा a one x to the power one हो जाएगा। तो उसके बाद ये कम जाएगा, ए टू दी पावर ये आपका हो जाएगा, ये तो कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ ए जीरो, मतलब यहाँ पर हम लिखेंगे वन माइनस वन, मतलब एन के वैल्यू वन, तो ये जीरो हो जाएगा आपका, बस ये ख़त्म हो गया। यहाँ पर एक्स टू दी पावर यहाँ पर भी जीरो हो जाएगा, तो x to the power zero क्या होगा, वैल्यू होता है वन होता है, मतलब ये कांस्टेंट रहा आपका, मतलब जो हमारा एक्सप्रेशन रहा ये ए वन एक्स प्लस ये ए नॉट या फिर ए जीरो यहाँ पर लिखो, ये आपका कांस्टेंट है, ठीक है। अगर मान लो मैं एन की वैल्यू फोर लेता हूँ तो बच्चों ये एक पॉलीनोमियल का फॉर्म है। अगर एन की वैल्यू मैं फोर लेता हूँ तो कैसा रहेगा एक्सप्रेशन हमारा, ए फोर, मतलब ए फोर हमारा ये क्या है, कांस्टेंट है, एक्स टू दी पावर यहाँ पर फोर रहेगा प्लस फिर यहाँ पर कितना रहेगा, कम जाएगा, फोर माइनस वन, ये फोर माइनस वन हो जाएगा, और ये x to the power four minus one जो उसके बाद हम ये फिर आस्ते आस्ते धीरे धीरे कमता जाएगा। ए टू दी पावर देखो पहले फोर रहा, अब देखो ये थ्री बन जाएगा। अब यहाँ पर देखो क्या हो जाएगा, यहाँ पर लिखेंगे हम कितना, जैसे ये वाला फॉर्मेट है, उसके बाद और भी मैं लिख देता हूँ, देखो यहाँ पर और भी है, क्या है, a n minus two x to the power n minus two, यही फॉर्मेट में चलेगा, प्लस ए, फिर क्या आएगा बताओ, एन माइनस थ्री, जैसे ये वन हो गया, फिर टू, फिर थ्री हो जाएगा, फिर x to the power n minus three, ऐसे ही चलता रहेगा। अब यहाँ पर पुट करो, देखो सारे निकल जाएंगे, मतलब एक एक कमते कमते जाएगा। ये फोर हो गया, अब ये थ्री बन जाएगा, फिर फोर माइनस टू करो, फिर ऊपर भी यहाँ पर x to the power four minus two हो जाएगा। ओके, समझ में आ रहा है। फिर plus a to the power, फिर यहाँ पर कितना हो जाएगा, फोर माइनस थ्री हो जाएगा, तो यहाँ पर x to the power four minus three हो जाएगा, राइट। फिर plus a to the power four minus four आएगा, फिर यहाँ पर एक्स टू the power, यहाँ पर आपको रुक जाना है, फिर फोर माइनस फोर यहाँ पर रुक जाना है, बस हो गया। तो ये इसको सॉल्व करिए कितना हो जाएगा, a four x to the power four plus a three x to the power three plus a two x to the power two plus a one x to the power one, और यहाँ पर आपका ए जीरो आ जाएगा x to the power zero, मतलब यहाँ पर आपको बंद हो जाना है, मतलब रुक जाना है आपको। तो ये आपका जो एक्सप्रेशन, ये आपका पॉलीनोमियल है कि नहीं बताओ, ये तो आपका कांस्टेंट है, a four a three a two a one a zero, ये सब आपका कांस्टेंट है। तो हमारा एक्सप्रेशन क्या है, x to the power four plus x cube x square plus x, और यहाँ पर कुछ भी तो कांस्टेंट कुछ भी है। अब यहाँ पर कांस्टेंट मान लो कुछ हम ले लेते हैं, ए फोर कुछ मान लो कोई कांस्टेंट हम ले लेते हैं, तो यहाँ पर मान लो ये दो ले लिया, यहाँ पर मैंने तीन ले लिया, कुछ भी ले लो नंबर चार या फिर पाँच, तो ये आपका क्या है, पॉलीनोमियल है। तो ये पॉलीनोमियल का ये जनरल फॉर्म है। ओके, समझ में आ रहा है। और यहाँ एक चीज़ यहाँ बोला है कि a n is not equal to zero, a n की वैल्यू जीरो नहीं होनी चाहिए। क्यों, देखो अगर आप ए एन जीरो ले लोगे, देखो ये जो ए एन है ना यहाँ पर, ये वाला फॉर्म, ये जीरो नहीं होना चाहिए। अगर हम इसको जीरो ले लेते हैं तो ये क्या होगा, मान लो इसको जीरो मैंने ले लिया तो zero multiply with x to the power n, तो ये तो जीरो ही हो जाएगा। टोटल ये चीज़ें यहाँ पर क्या होगी, जीरो हो गई, ठीक है। तो ये एग्जिस्ट ही नहीं करेगा। तो एन की वैल्यू जीरो नहीं रखना है आपको, एन की वैल्यू कुछ नंबर रखना है। तो हमने यहाँ कहा कि, कि जो, जो ए एन बच्चों याद रखो, a n is not equal to zero, a n की वैल्यू जीरो नहीं होना चाहिए। सिंपल से बात है, अगर अभी ये वाला कांस्टेंट अगर जीरो ले, ले, ले जाओगे तो फिर दिक्कत हो जाएगी, ये एक्सप्रेशन एग्जिस्ट ही नहीं करेगा, जीरो हो जाएगा पूरा फुल। ओके, अच्छा अब हम आगे बढ़ते हैं। ये आपको पॉलीनोमियल के बारे में समझ में आ गया, पर डिटेल मैंने आपको समझा दिया। अब आते हैं कुछ मैंने यहाँ पर एक डायग्राम किया, ड्रॉ किया, देखो उसको। ये मैंने एक एक्सप्रेशन लिखा हुआ है यहाँ पर, x cube minus two x square plus four. मैं इसको फिर से और एक बार यहाँ पर लिख देता हूँ, यहाँ पर लिख देता हूँ, आपको अच्छी तरह समझ में आ जाएगा कि चीज़ें हो क्या रही हैं। मैंने यहाँ पर लिखा एक्स क्यूब, ठीक है, minus two x square plus four. तो यहाँ पर मैं ये बता रहा हूँ यहाँ पर कि ये सब जो है, यहाँ क्या लिखा है देखो, power must be in whole number. मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है कि पावर हमेशा यहाँ पर क्या होगा, होल नंबर ही होना चाहिए। Zero one two three four power हमारा देखो होल नंबर है कि नहीं, थ्री है, दो है। अच्छा, फिर यहाँ पर बोला गया कि दो और चार हमारे कॉन्स्टेंट जो कोफिशिएंट है, कोफिशिएंट आपको पता ही होगा, ये होता ये टू जो है, ये जो, अ, फोर जो है ये हमारे क्या है, कोफिशिएंट है, ठीक है, मतलब माइनस टू ये वाला अगर मैं पूरा इंक्लूड करूँ, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट निकालूँ तो माइनस टू निकलेगा। और ये सब तो टर्म्स होते हैं, आपको पता है, एक्स क्यूब एक टर्म्स है, माइनस टू एक्स स्क्वायर एक टर्म्स है और प्लस फोर एक टर्म्स है। ओके, अच्छा, तो यही चीज़ें यहाँ पर लिखी हुई हैं। तो ये वाला आपको समझ में आ गया, ये कॉन्सेप्ट आपको पूरा अच्छी तरह समझ में आ गया, पॉलीनोमियल है क्या। ओके, अब हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट। अब एक एक चीज़ों को डिटेल में हम समझेंगे। आपको पहले से ये चीज़ें ऑलरेडी पता है। देखो कांस्टेंट आपको पता ही है, a symbol having a fixed number of num-, a fixed numerical value is called constant. Constant आपको पता ही है, जैसे seven three minus two three by seven, ये सब हमारे क्या है, अलजेब्रा के कॉन्स्टेंट्स होते हैं, मतलब कांस्टेंट है इसको, इनको हम कांस्टेंट बोलते हैं क्योंकि फिक्स्ड न्यूमेरिकल वैल्यू होती है, वैल्यू चेंज नहीं होती है, इसीलिए इन्हें क्या कहा जाता है, कांस्टेंट कहा जाता है। ओके, अब वेरिएबल आपको पता ही है, देखो a symbol which may be assign different numerical value, मतलब सिंबल इसमें डिफरेंट डिफरेंट वैल्यू हम असाइन कर सकते हैं। जैसे एक्स की वैल्यू मान लो दो लिख दिया, वाई की वाई लिया मैंने, इसके वैल्यू मैंने यहाँ पर थ्री, थ्री असाइन कर दिया, तो ये सब क्या होते हैं, वेरिएबल होते हैं, इनका फिक्स नहीं होता कोई। एक्स की वैल्यू कभी दो भी हो सकती है, कभी तीन भी हो सकती है, तो ये सब होते हैं वेरिएबल्स। जनरली इसको अलजेब्रा में कैसे इसको डिनोट किया जाता है, लेटर से कर-, किया जाता है, X Y A B C D, ये सब है आपके सिम्बल्स वेरिएबल के, ये सब आपको पहले से पता है। अब आते हैं अलजेब्रिक एक्सप्रेशन। ये क्या होता है, a combination of constant and variable, मतलब कांस्टेंट और वेरिएबल का कॉम्बिनेशन होता है, कनेक्टेड बाय सम, सम और all the operation, plus minus, ये सब ऑपरेशन यहाँ पर यूज होते हैं, उसको हम बोलते हैं अलजेब्रिक एक्सप्रेशन। जैसे मान लो मैंने यहाँ पर लिखा two x square plus four x plus three, तो ये क्या है आपका एक अलजेब्रिक एक्सप्रेशन है। इसमें आपके कांस्टेंट भी है, जैसे दो और तीन और चार हमारे कांस्टेंट होंगे, इसमें वेरिएबल है हमारा एक्स एक्स। ओके, अच्छा, तो ये सब चीज़ें पहले से आपको पहले से पता है। अब आते हैं टर्म्स क्या होता है। देखो एक मिनट इसको सही से मैं कर लूँ। हाँ, अब देखो टर्म्स क्या होते हैं। The several parts of the of a polynomial separated by plus और minus operation are called the terms of the expression. मतलब डिफरेंट डिफरेंट जो पॉलिनोमियल होते हैं उनको प्लस और माइनस से अलग किया जाता है, उनको सेपरेटर भी कहते हैं, ठीक है, अलग करते हैं वो लोग। जैसे मान लो ये एक अलजेब्रिक एक्सप्रेशन है, ये एक अलजेब्रिक एक्सप्रेशन है, और इनके टर्म्स क्या क्या हैं, ये एक्स क्यूब इसका टर्म्स है, प्लस टू एक्स स्क्वायर इसका टर्म्स है, four x, four x Y का स्क्वायर टर्म्स के इसका टर्म्स है, वाई क्यूब एक टर्म्स है, प्लस सेवन एक टर्म्स है। तो इस, ये जो अलजेब्रिक एक्सप्रेशन के अंदर ये सारे टर्म्स यहाँ पर मैंने लिखे हुए हैं, ठीक है। अच्छा मान लो मैंने और एक एक्सप्रेशन लिखा है यहाँ पर, मान लो मैंने लिखा five x square minus four x plus three, तो बच्चों इसमें कौन कौन से टर्म्स यूज हुए हैं, तो फाइव एक्स स्क्वायर एक टर्म्स है, और क्या माइनस फोर एक्स एक टर्म्स है, और थ्री एक टर्म्स है, ये तीन टर्म्स इसमें यूज हुए हैं। ओके, समझ में आ रहा है। अच्छा आगे बढ़ते हैं। अब आते हैं कितने प्रकार के पॉलिनोमियल होते हैं, टाइप्स ऑफ पॉलिनोमियल।
पहले आते हैं कांस्टेंट पॉलीनोमियल। कांस्टेंट पॉलीनोमियल क्या होता है? A polynomial containing one term, जिसमें एक ही टर्म हो उसको हम बोलेंगे कंसिस्टिंग बाई ए कांस्टेंट। एक कांस्टेंट उसमें होना चाहिए, is called the constant polynomial. एक पॉलीनोमियल जिसके अंदर एक ही टर्म है, तो फोर जैसे माइनस सिक्स, ये एक ही टर्म से और ये कांस्टेंट है, तो इसको हम बोलेंगे कांस्टेंट पॉलिनोमियल, राइट। तो एक मानो कि मैं नंबर में लिखा चार, तो ये भी बच्चों एक पॉलिनोमियल ही है, इसको हम बोलेंगे कांस्टेंट पॉलिनोमियल। समझ में आ गया? आगे बढ़ते हैं। ट्रेन जा रही है, थोड़ा रुक जाओ, थोड़ा अभी हिलेंगे हल्का सा, जो यहाँ पर फ्लोर हिलता है जब ट्रेन जाता है तो, और थोड़ा सी नॉइज आती है, मैनेज कर लो। अब हम आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन जो पॉइंट नंबर टू पे, zero polynomial. A polynomial consisting of one terms namely zero, सिर्फ इसमें जीरो ही होगा, उसको हम बोलेंगे zeros of the polynomial, zeros polynomial उसको बोलेंगे। ओके, समझ में आ गया? आगे बढ़ते हैं। Monomial, polynomial having only one term, जिसमें एक ही टर्म्स होता है उसको हम बोलते हैं मोनोमियल। जैसे एग्जांपल, मोनो का मतलब होता है मीन्स, मोनो मीन्स वन, एक ही होता है। जैसे मान लो मैं लिखा x to the power x to the power forty three, तो ये एक ही टर्म्स है, इसको मोनोमियल बोलेंगे। Seven by three x by Z, ये मोनोमियल है आपका, माइनस टू एक मोनोमियल है, राइट। अच्छा, अब आते हैं बाइनोमियल क्या है। A polynomial having only two terms, जिसमें दो टर्म्स उसको बोलेंगे बाइनोमियल। जैसे मान लो बायो बाई का बी आई बाई का मीन्स होता है दो, जैसे एक्स स्क्वायर प्लस एक्स ये एक बाइनोमियल है, y to the power thirty plus root two ये एक बाइनोमियल है आपका, जिसमें दो टर्म्स है, देखो ये भी दो टर्म्स, ओके। अच्छा, अब आते हैं trinomial. Polynomial having only three terms, जिसमें तीन ही टर्म्स उसको बोलेंगे ट्राइनोमियल। जैसे एग्जांपल मैंने यहाँ पर लिखा है x to the power four plus x cube plus root two, फिर x to the power forty eight plus x to the power seven plus x. ये पहला ये ट्राइनोमियल है, ये भी एग्जाम्पल है ट्राइनोमियल का, ये भी एक तीन, देखो यहाँ पर तीन टर्म्स हैं, तो ये भी एक ट्राइनोमियल का एग्जाम्पल है, ओके। अब बच्चों बात करते हैं डिग्री। देखो सारे चीज़ें मैंने यहाँ पर लिखी हुई हैं, बस आपको पढ़ना है और क्वेश्चंस करना है। देखो डिग्री ऑफ पॉलीनोमियल, तो ये हमारे इंट्रोडक्शन का वीडियो है। नेक्स्ट वीडियो से हम स्टार्ट करेंगे आपका जो एक्सरसाइज टू पॉइंट वन, यहाँ पर सारी चीज़ें समझ लो। अब हम बात करते हैं degree of polynomial. The highest power of the variable in a polynomial is called the degree, इसको is the degree of the polynomial. मतलब कोई पॉलीनोमियल का जो हाईएस्ट पावर होता है वेरिएबल का, वेरिएबल का हाईएस्ट पावर, उसको हम बोलते हैं डिग्री। तो पॉलीनोमियल इन वन वेरिएबल एक होता है और एक होता है टू और मोर वेरिएबल, दो, दो से अधिक भी वेरिएबल यूज हो सकते हैं, ठीक है। देखो इसको समझो। तो पहले डिग्री आपको समझ में आ ही गया, जो हाईएस्ट वेरिएबल का जो हाईएस्ट पावर होता है उसको हम डिग्री बोलते हैं। जैसे मान लो मैंने लिखा x to the power four plus three x plus four, तो इस ये एक पॉलीनोमियल है कि नहीं? Yes it is a polynomial. तो इसका वेरिएबल का हाईएस्ट पावर क्या फोर है, तो इस, इस पॉलीनोमियल का डिग्री कितना होगा? चार होगा, राइट। अच्छा, अगर एक वेरिएबल है तो उसको कैसे हम करेंगे? देखो in case of a polynomial one variable, अगर एक वेरिएबल का पॉलीनोमियल है, मतलब सिर्फ वहाँ पे एक ही वेरिएबल यूज हुआ है, टोटल पॉलीनोमियल आपका एक ही वेरिएबल यूज हुआ हो, तो the highest power of the variable हो ही डिग्री होगा उसका, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको यहाँ पर दे भी दिया है और एक यहाँ पर दिया है, देखो ये एक पॉलीनोमियल है, राइट।
इसमें कौन सा वेरिएबल यूज हुआ है, सिर्फ वाई ही यूज हुआ है, तो इसको हम बोलेंगे this is the polynomial in y, ठीक है, वाई में है ये। इसका डिग्री कितना है, छः होगा। देखो ये देखो ये y to the power six है, यहाँ पर तो हाईएस्ट है, तो इसका डिग्री कितना हो गया, सिक्स हो गया। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखो, six x plus root three, ये भी एक पॉलीनोमियल है। ऑफ किस, कौन सा पॉलीनोमियल है, एक्स है, इसमें एक ही एक्स, एक ही वेरिएबल यूज हुआ है, polynomial in one variable that is x. अच्छा, और इसका जो डिग्री होगा, यहाँ पर लिखा नहीं है, मैं लिख, लिख देता हूँ। और इसका जो डिग्री है, कितने का डिग्री बताओ, इसका एक्स टू the power देखो यहाँ पर कुछ नहीं है, मतलब वन है, तो इसका डिग्री कितना होगा, वन होगा, राइट। अच्छा, अब आते हैं, बात कर लेते हैं, कुछ ऐसे भी पॉलीनोमियल होते हैं बच्चों जिसमें मोर देन वन वेरिएबल, एक वेरिएबल, एक से अधिक वेरिएबल यूज हुआ होगा, दो भी हो सकते हैं, तीन भी हो सकते हैं, चार भी हो सकते हैं। तो देखो इन टू और मोर वेरिएबल अगर हो तो in case of a polynomial in more than one variable, तो उसमें क्या करेंगे, the sum of the powers of the variable, मतलब वेरिएबल का जो पावर का सम हम कर देंगे in each term is taken up and highest the sum, जो हाईएस्ट होगा वही जो हाईएस्ट सम जो ऑब्टेंड होगा उसी को बोलेंगे डिग्री ऑफ the polynomial. जैसे मान लो ये एक मैंने लिखा है, अब मुझे बताओ ये कौन सा, ये कौन सा ये this is a polynomial, yes it is a polynomial. अच्छा, ये जो पॉलीनोमियल कितने वेरिएबल इसमें, इसमें यूज हुए हैं, एक्स एंड वाई। देखो तो यहाँ पर देखो मैंने लिखा भी है, this is example for polynomial in x and y, यहाँ पर दो वेरिएबल यूज हुए हैं, तो इनका इसमें, इसमें हम डिग्री कैसे पहचानें। देखो अगर ऐसा है ना तो एक एक टर्म का डिग्री निकालो पहले, एक एक टर्म का हाईएस्ट पावर निकालो। इस टर्म में हाईएस्ट पावर क्या आपका एक्स के ऊपर है थ्री है, तो इसमें थ्री निकला। अच्छा, अब इस टर्म, टर्म को चेक करते हैं, तो यहाँ पर एक्स भी है और वाई भी है। अगर इस केस में हो, ऐसा हो, अगर दो वेरिएबल आपको, अब दो वेरिएबल आपको नज़र है तो उन दोनों वेरिएबल का पावर आप ऐड कर दो। जैसे मैं यहाँ पर क्या लिखा है, minus seven x square y square, x square power कितना है दो है, वाई स्क्वायर पावर कितना है दो है, दो, दो डिफरेंट डिफरेंट वेरिएबल है, तो दो डिफरेंट वेरिएबल का जो पावर उनको ऐड करें, तो ये दो एक्स का दो पावर और वाई का भी two power, two plus two कितना फोर हो गया, मतलब यहाँ से आपका क्या निकला फोर निकला। और इसका तो कुछ नहीं, एट का मतलब जो होता है वो क्या है, इसका डिग्री कितना है जीरो होता है, ठीक है। तो ये टोटल एक्सप्रेशन में आपका हाईएस्ट पावर कहाँ पर, ये इस, इसी टर्म में है चार, ठीक है। ये आपका है, ये जो पोर्शन ये आपका तीन है इसमें डिग्री जो है एक्स, जो वेरिएबल का पावर यहाँ पर तीन है, बट ये जो टोटल यहाँ पर जो एक्सप्रेशन है इसका यहाँ पर कितना है चार है, तो हाईएस्ट किस कितना है फोर ही है। ये टोटल एक्सप्रेशन में हाईएस्ट कितना है फोर है, इसलिए डिग्री यहाँ पर फोर होगा। इसका एग्जाम्पल देखो, यहाँ पर देखो ये दो वेरिएबल अलग अलग वेरिएबल यूज हुए हैं, तो इन दोनों का पावर हम ऐड कर देंगे, तो एट यहाँ बी के ऊपर कुछ नहीं मतलब क्या वन है, तो एट प्लस वन कितना, अलग अलग वेरिएबल हो बच्चों तो उनका पावर ऐड कर दो, तो ये टोटल इस एक्सप्रेशन में पावर कितना निकला आपका नाइन। यहाँ पर आप, यहाँ पर देखो एक ऊपर कुछ नहीं मतलब वन है, बी के ऊपर कुछ नहीं मतलब वन है, इनको ऐड कर दो तो इसे यहाँ पर आपका निकला दो, और यहाँ तो कुछ नहीं मतलब यहाँ पर आपका जीरो निकलेगा। तो हाईएस्ट कितना है नाइन is the highest, तो देखो डिग्री नाइन होगा, ठीक है। एक एक टर्म का आप पावर चेक करो, ये टोट इस टर्म का मैंने चेक किया तो नाइन हुआ, क्योंकि दो डिफरेंट वेरिएबल होगा तो मैं ऐड कर दूंगा पावर को। अच्छा, अब बात करते हैं सपोज अगर मैंने एट लिखा कांस्टेंट, इसका डिग्री कितना होगा बच्चों। कांस्टेंट पॉलीनोमियल का डिग्री हमेशा क्या होता है जीरो होता है। कैसे, हाँ देखो एट को मैं चाहूँ तो एट इंटू वन लिख सकता हूँ, एट इंटू और ए वन, वन को मैं चाहूँ तो x to the power zero लिख सकता हूँ। देखो वेरिएबल को पावर हमारा क्या है जीरो है कि नहीं, ठीक है, तो 8 can be written as eight x to the power zero. तो तो डिग्री कितना है, अकेला है 0, यही बड़ा होगा तो डिग्री कितना होगा, डिग्री 0। ठीक है, तो कांस्टेंट पॉलीनोमियल का डिग्री हमेशा क्या होता है, 0 होता है। ओके, अच्छा, तो यहाँ हमारा खत्म होगा। अब हम बात कर लेते हैं next, the degree of a non zero constant polynomial is zero, ये मैंने बता दिया है। The degree of a zero polynomial ये नॉट डिफाइंड है। ओके, अच्छा, अगर डिग्री 1 हो तो उसको हम बोलेंगे लीनियर पॉलीनोमियल, उसका एग्जांपल यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है। अगर डिग्री 1 है, अगर डिग्री 2 है तो उसको हम बोलेंगे क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल, इसका एग्जाम्पल ये है। अगर डिग्री 3 होगा तो उसको हम बोलेंगे क्यूबिक पॉलिनोमियल, इसका एग्जाम्पल मैंने यहाँ पर लिखा है, देखो इसका डिग्री 3 है कि नहीं। अगर डिग्री 4 होगा तो उसको हम बोलेंगे बाई क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल बोलेंगे, इसका यहाँ पर एक्सप्रेशन मैंने लिखा हुआ है। ओके, समझ में आ गया। तो यह है आपका पॉलिनोमियल का बेसिक सा, मतलब बेसिक सा क्या, पर डिटेल मैंने आपको एग्जाम्पल दे दिया। अब अब हम नेक्स्ट वीडियो में स्टार्ट करेंगे एक्सरसाइज 2.1। ओके, अच्छा, और उसके बाद हम value of polynomial, zero the polynomial और एक उसका जो इंट्रोडक्शन वीडियो आएगा, या फिर जो हाँ इंट्रोडक्शन वीडियो करके ही मैं आपको समझाऊंगा जीरो ऑफ पॉलीनोमियल क्या है और वैल्यू ऑफ पॉलीनोमियल क्या होता है। तो जितना मैंने अभी समझाया बच्चों, उतना आपका जो फर्स्ट एक्सरसाइज है हमारा ncert का, उसके लिए उतना काफ़ी है। ओके, तो बाद में जब हम 2.2 करेंगे, 2.3 जब करेंगे तो बाकी का इंट्रोडक्शन वैसे ही आता जाएगा। ओके, तो I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा वीडियो को लाइक करना और चैनल सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर लो जल्दी से। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, स्टार्ट करेंगे एक्सरसाइज क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे 2.1 का, जो बहुत जल्दी खत्म हो जाएगा। फिर आपका मैं आपको zero of the polynomial, value of polynomials फिर समझाऊंगा। ओके, तब तक इस वीडियो में इतना ही, चलो बाय।